न्यूजीलैंड के खिलाफ हार के बाद team india को हो गई टेंशन। भाई साहब अब रोहित और विराट पे होगा बड़ा एक्शन। नमस्कार, मैं हूं अभिषेक त्यागी। जी हां, खलबली मची हुई है, क्रिकेट फैंस निराश हैं। तमाम क्रिकेट फैंस का यह कहना है कि भाई साहब अपने घर में कैसे हार गए, इतनी बुरी हार, इतनी शर्मनाक हार आखिर team india को कैसे मिल गई, कहां फेल हो गए, बल्लेबाज रन क्यों नहीं बना पाए, गेंदबाज विकेट क्यों नहीं चटका पाए, कैसे न्यूजीलैंड की टीम हमारे पर हावी हो गई, कैसे? क्योंकि भारत का बारह साल का जो एक जीत का सफर था वो सफर टूट गया है। न्यूजीलैंड पहली बार भारत में सीरीज जीता है, पहली बार। सोचिएगा, न्यूजीलैंड जब से भारत में आकर क्रिकेट खेल रहा है तब से पहली बार सीरीज जीता है। आखिर इतनी इतनी बेकदरी कैसे हो गई, क्यों? दिग्गज खिलाड़ी सारे हैं, जसप्रीत बुमराह भी हैं, rohit sharma भी हैं, virat kohli भी हैं, जडेजा भी हैं, अश्विन भी हैं, उसके बावजूद अब हार गए। क्यों हार गए, सवाल सबसे बड़ा है। मैनेजमेंट में खलबली मची हुई है, मैनेजमेंट की नींद उड़ी पड़ी है। rohit sharma को लेकर इस वक्त सवाल खड़े हो रहे हैं, कप्तानी पर सवाल खड़े हो रहे हैं, virat kohli की बल्लेबाजी पर सवाल खड़े हो रहे हैं। अब यह है कि team india ने एक बहुत बड़ा एक्शन लिया है इस सीरीज की हार के बाद। खबर है, बहुत बड़ी खबर है कि team india को अब मैनेजमेंट ने एक निर्देश दिया है। वो निर्देश क्या है एक बार देख लीजिए, उसके बाद में आपको अंदाजा हो जाएगा कि अब उतना आसान होने वाला नहीं। दरअसल टीम मैनेजमेंट ने खिलाड़ियों को तीस और इकतीस अक्टूबर को दो दिन की प्रैक्टिस के लिए उपस्थित रहने के आदेश दिए हैं। यह अनिवार्य है और कोई भी इसे छोड़ नहीं सकता, ये समझ लीजिएगा। दो दिन आपको तीस और इकतीस अक्टूबर को आपको प्रैक्टिस में रहना पड़ेगा और यह अनिवार्य है। bcci का टीम मैनेजमेंट का ये निर्देश है कि कोई भी इसको नहीं छोड़ सकता, कोई ये नहीं कह सकता, बहाना नहीं बना सकता कि मैं दिवाली की छुट्टी पर जा रहा हूं, मुझे परिवार से मिलना है, मैं अपने घर जा रहा हूं, कोई नहीं कह सकता। यह कड़ा निर्देश है team india के लिए टीम मैनेजमेंट की तरफ से। तो जाहिर तौर पर यह होना पड़े, होना चाहिए था, यह एक्शन पहले लिया जाना चाहिए था जो एक्शन अब लिया गया, क्योंकि खिलाड़ी मौज मस्ती करने के लिए चले जाते हैं, उनको क्या फिक्र है। परेशानी तो क्रिकेट फैंस को होती है ना, दिल तो भाई साहब क्रिकेट फैंस का दुखता है, खिलाड़ियों का क्या है, वो तो हार के चलो ठीक है, वो चुपचाप चले जाएंगे, वो तो अपने घर जाके दिवाली मनाते। लेकिन अब टीम मैनेजमेंट को एहसास हुआ है कि भाई साहब ये तो बहुत बड़ा ब्लंडर हो गया, ये हार तो बहुत चुभेगी। ये टीम मैनेजमेंट को अब आभास हुआ है और आभास होते ही टीम मैनेजमेंट ने निर्देश दिया है कि भाई साहब तीस और इकतीस तारीख को कोई घर ना चला जाए, हर किसी को प्रैक्टिस में रहना है, हर कोई प्रैक्टिस में रहेगा और टीम मैनेजमेंट के साथ प्रैक्टिस करेगा, क्योंकि एक तारीख को फिर मैच है, तीसरा जो टेस्ट मैच है वो एक तारीख को फिर शुरू हो रहा है। तो तीस और इकतीस तारीख को हर टीम के खिलाड़ी को प्रैक्टिस के लिए उपलब्ध रहना पड़ेगा अगर कोई बाहर चला गया तो उस पर डंडा चलेगा। ये टीम मैनेजमेंट का साफ तौर पर दिशा निर्देश है। तो आपका इस खबर पर क्या कहना है? क्या जिस तरीके से टीम मैनेजमेंट ने कहा है कि भाई साहब अब एक्शन होगा, अब हर खिलाड़ी को प्रैक्टिस में रहना पड़ेगा, इसे आप किस तरीके से देखते हैं? क्या आपको लगता है कि एक्शन पहले होना चाहिए था, इस तरीके के निर्देश पहले देने चाहिए थे? कमेंट करके बताइएगा। और आप इस हार का जिम्मेदार किसको ठहरा रहे हैं, किस वजह से team india को हार मिली, यह भी बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि अपडेट लगातार मिलते रहेंगे। Thank you very much.